यह है इस remedy का असर, face बहुत soft, बहुत glowing और बहुत ही ज़्यादा tone लग रहा है, garden का सारा tan निकल गया, heart का सारा tan निकल गया, नमश्कार, welcome back to my youtube channel, मैं हूँ Pooja Lutra, और मेरे चानल पर आप सभी का स्वागत है तखे दिल से, as you know, की summers आ रहे हैं, और summers आते ही हमें चिंता होती है, अपनी कोहनी, घुटनों की, हाथों की, पैरों की, जो सर्दियों में तो चुपे रहते हैं, लेकिन गर्मियों में, जैसे कपड़े उतरते हैं न, तो पता चलता है कि हाथों में, पैरों में पुरी तरह से tan हो रखा है, and skin बिल्कुल काली पढ़ गई है, दरारे आ रखी है, गर्दन काली हो रही है, पीट काली हो रही है, तो कैसे इन से छुटकारा पाएं, कैसे सर्दियों में जो हमने ध्यान नहीं रखा, उसकी भरपाई कैसे करें, कैसे उनको वाइटन अप करें, ब्राइटन अप करें, तो here I am with a video, full body lightening remedy आप लोगों के साथ share कर रही हो, बहुत cost effective है, क्योंकि सारी चीज़े घर पर मिल जाएंगी, और पार्लर का, सालोन का clean up, जितना मरजी करा लो, लेकिन ये remedy के जामने वो बिल्कुल fail है, आप एक बर try ज़रूर करिएगा, अपने हाथों पर, पहरों पर, कोहनी पर, बहुत amazing results आपको मिलेंगे, और आपको कोई भी खर्चा नहीं करना पड़ेगा, तो चलिए बताती हूँ किस तरीके से आपको ये process करना है, remedy शुरू करने से पहले एक बहुत important बात, आज मैं आपके साथ sure करना चाहती हूँ, बात करने वाली हूँ हमारी safety की, बात करने वाली हूँ self-esteem की, जी हाँ, बात करने वाली हूँ street harassment की, कभी बस में, तो कभी street पर, कभी metro में, कभी college में, कभी office में, कभी work place में, कितनी ही बार ऐसा होता है, जब एक महिला को ये harassment छेलना पड़ता है, कभी unwanted comment के रूप में, तो कभी unwanted touch के रूप में, तो कभी street पर ही कोई follow करने लग जाता है, इस हालत में, एक महिला, एक लड़की, एक औरत, जिस trauma से गुजरती है, वो वही समझ सकती है, वही जान सकती है, आज हम बात करते हैं, women empowerment की, महिला से शक्ती करन की, but irony इस बात की है, कि most of the women do not know how to stand for themselves when these things happen to them, So, let's stand up together against this street harassment, and today I am so proud to be a part of stand up against street harassment movement that is being run by L'Oreal Paris, Basically, it is a 15 minutes free training program to learn what to do when these things happen to you, and how to stop it if you are seeing this thing happening with someone else, तो मैंने अभी अभी ये training लिया है, बहुत कुछ सीखने को मिला है, and I will insist every viewer and subscriber of my channel to take this free training, सिर्फ 15 minutes लगेंगे, लेकिन आप equipped हो जाएंगे, उन tools से, उन methods से, जिनकी help से, आप इसको रोक सकते हो, So, let's stand up together and stop this unacceptable behavior, link मैंने description box में दे दिया है, आप इस वीडियो को देखने के बाद, इस remedy को देखने के बाद, वो link पर क्लिक करके training ज़रूर लीजेगा, आपके परिवार में जितने भी सदसे हैं, सब इस training को लें, ताकि आप, मैं, हम सब मिलकर, इस street harassment को रोक सकें, तो ये तैन रिमूबल प्रोसेस के दो स्टेप है, फर्स्ट इस क्लेंजिंग, बहुत अच्छे से क्लेंजिंग करने वाले हैं, हम अपनी स्किन की, आपको लेना है, दो से तीन चमच गरम पानी, तेज गरम पानी, बॉलिंग होट वाटर होना चाहिए, तो इसमें हमने एक और चीज आड करनी है, तो बॉलिंग होट एकदम तेज गरम पानी आपने लेना है, इसमें, जो दूसरी चीज आप अड करेंगे, वह है ये एक चम यह बहुत ही powerful solution बन जाता है skin cleansing के लिए, सारी काली परत आपकी एक ही बार में यह उतार देता है, तो इस तरह से अपने गरम पानी और orange peel को mix कर लेना है, यह देखिए, orange का पील मैंने निकाला है, उपर वाली layer निकाल ली है इस तरीके से, इसको ग्रेज कर लिया है, आप चाहे तो orange का छिलका, ब्लेंडर में डालके अच्छे से blend भी कर सकते हो, तो दोनों में से किसी भी तरीके से आप यह orange peel extract कर लोगे, तो process चुरू करने से पहले, बालों को थोड़ा ट्राय कर लेते हैं, because यह थोड़ा सा messy होने वाला है, तो मैं गल्दन पर और हाथों पर आपको कर सकते हैं, इस solution में इस तहां से, और गर्दन पर इस तरहां से आप मसाज करनी शुरू करेंगे, एक ही बार में इससे पूरी की पूरी काली परत आपकी उतर जाने वाली है, और dullness दूर होने वाली है, अच्छे से एक से दो मिनट के लिए करेंगे, पीट पे अगर टान की प कर लेना, और नीज पर, कोहनी पर, घुटने पर, सब जगे कर सकते हो, इसी तरीके से, फेस पर भी कर लेती हूं, मैं, फेस का भी पूरा का पूरा टैन निकल जाएगा, अच्छा कई लोगों को ना ओरेंज पील, फ्रेश सूट नहीं करता है, तो आप क्या करोगे, आप इ पैच टेस्ट जरूर कर लेना, हाथों पर पर, फेस पर लगाने से पहले, ठीके, और अगर ओरेंज पील, बिल्कुल सूट नहीं करता है, तो आप इसकी जगे, थोड़ा सा, करम पानी में थोड़ा सा, नीम्बू का रस, या टमाटर का रस डाल के भी क्लेंजिंग कर सकते ह ठीके, तो दोनों चॉइसे मैंने आपको बता दी है, फेस पर भी मैंने लगा लिया है, और अब मैं इसे अपने हाथों पर भी अच्छे से लगा लूँगी, ताकि पूरा का पूरा टैन निकल जाए, कोहनी पर भी अच्छे से मैं कर लूँगी, ताकि जो ब्लैक लेयर से बन गई है, वो निकल जाए, इस तरीके से मसाज करने के बाद, पांच मिनट के लिए आपको इसे अपने फेस पर, गर्दन पर, कोहनी पर, गुटने पर, पीट पर, जहां भी आपने लगाया है, अच्छे से लगे रहने देना है, अब आप पानी में इस तरहां से एक अपड़ा या टावल डिप करेंगे, और उसे अपनी स्किन को क्लीन कर लेंगे, सिर्फ क्लेंजिंग हुई है अभी, और स्किन का ग्लू देखो, अच्छे से क्लीन कर लिजे स्किन को, पूरा टैन, सिर्फ क्लेंजिंग से निकल रहा है, अब ये डीप पॉर क्लेंजिंग करने के बाद हम करेंगे स्क्रब बनाने के लिए क्या यूज करेंगे, थोड़ा सा बेसन लेंगे हम, बेसन माइडली स्क्रब करेगा अपकी स्किन को, और टैन रिमूबर के लिए बहु इसमें मैं add करने वाली हूँ आधा चम्मच पिसी हुई चीनी, चीनी में एक लाइकॉलिक ऐसे होता है और स्किन पर बहुत ही अच्छा निकार लेकर करके आती है चीनी और दाग धबे भी दूर करती है, तो ये चीनी add कर ली है मैंने, अब add करेंगे दही, तकरीबन एक चम्म मुझ oral मैं नहीं करती है अगर नहीं का花च नहीं करती है, तो आप इसमें दूद डाल सकते हैं दूद बी बीऑन 2-1 और अलोवयरहते हो आधा चम्मच जम सब्सक्राइक चारइब ख confused यह जे अधा चम स्केज कार टैड़ा है शोट पस शोच करती हैं तो अभन आप का रिए पोर्स की टाइटनेस को बढ़ाता है पोर्स अगर इनलाज हो रखे तो टाइटनेस उनकी बढ़ जाएगी और टैन तो रिमूफ करता ही है तो यह थोड़ा सा टमैटो मैं इसमें नहीं चोड रही हूं और इसके बाद टमैटो से हम अपनी स्किन की मसाज करने वाले हैं यह द थोड़ा सा और ले लेंगे फेस गर्दन कहुनी हर जगहां इसको हम लगाएंगे समझ में जो ताजगी चाहिए अपके फेस को अपकी स्किन को वह इस सोलुशन से आपको मिलेगी और टैन तो रिमूव हो ही रहा है स्किन का गलो भी बढ़ जाएगा यह लोची गर्दन पर गर्दन पर भी हम अच्छे से लगाएंगे बैक पर भी लगा लीजेगा अगर आपको जूरत फील हो और पैरों की एडियां पैर सब जगह आपने इसे इस तरीके से अप्लाय कर लेना है और टमाटो के पील से मसाज करनी है इस प्रोसेस में वही पांच से साथ मिनट का टा यहाद तक इससे रिड्यूस होगी और फाइन लाइन रिंकल आने लगी है वो भी दूर होगी तो हाथ और पैरों पर भी इसी तरीके से आप इससे स्क्राबिंग कर लेंगे ऐसे बहुत ब्राइट हो जाती है इसके बास किन बिकूस टमाटो बेसन चीनी दही का यह जो कॉम पूरा हमने अप्लाई कर लेना है मैटों से करने के बाद एक बार हाथ भी चला लेंगे अपने हाथों से भी कर लेंगे विकॉस जो टच थेरपी होती है न यह अमेजिंग होती है और जैसे कि मैं हमेशा बताती हूं कि प्रेशर पॉइंट तो आपने हर चीज में दबाने ह है क्योंकि यही प्रेशर पॉइंट्स आपकी स्किन पर वो ग्लो लेकर के आते हैं जिसकी हम सब को तलाश है अच्छे से हाथों पर भी गर्दन पर भी और कोहनी पर उतने पर जहां भी आपको टैन है इस तरीके से पूरी सर्वियों का टैन निकल जाएगा आपको यह कि क्या इफेक्ट आया है इस रेवडी का और उसके बाद हम अपनी स्किन को मोईस्चराइज भी करेंगे इसके बाद ऐसे बिल्कुल नहीं छोड़ना है क्योंकि आपकी स्किन की जो डेडले रर्थी वो निकल चुकी होगी और नई स्किन आएगी तो नई स्किन को आपने बिल्कुल भी अन्ट्रीटेड नहीं छोड़ना है इसके बाद मोईस्चराइजर लगाना है मोईस्चराइजर में क्या लगाना है वो मैं अभी आपको बताऊंगी ये देखिए पानी से मैंने वाउष कर लिया अर्पानी सही करना है फेस वाउष सा आवुन कुछनी प्रेश और उच्छा भी नहीं है यह जिद्धी से जिद्धी टैन को पी रिमूव करती है और स्किन को बहुत-बहुत बनाती है गर्दन भी एकदम वाइट हो गई फेर हो गई सारा टैन निकल गया और हाद देखिए पूरा टैन हाथों का भी निकल गया तो मेरी स्किन हो पूरा रिमूव हो गया और बहुत-बहुत अच्छा ग्लो भी आया है स्किन पर तो इस रेमिडी को आपने जरूर ठ्राय करना है अच्छा एक बाद मैं आपको बता दूँ जब आप फेस को धोगे तो पानी बिल्कुल गरम मत यूज करना नॉर्मल टेंप्रेचर होना चा करेंगे हनी को आदा घंटा लगाना है अपने और उसके बाद पानी से स्किन को धो लेना है और या फिर आप सिफ रोज वाटर स्प्रे करेंगे अगर ऑईली स्कीन है बिल्कुल बहुत ज्यादा सैंस्टिफ स्कीन है ऐलोवेरा जल भी सूद नहीं करता तो आप रोज है तो इस तरीके से हरका हरका मोईस्टिराइजर तो इस तरीके से ऐलोवेरा जल लगा लीचीगा और यहां खतम होता है आपका यह स्किन टैन रिमूबल प्रॉसस्स बहुत बहुत अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे आपको फॉस्ट टाइम के यूज से ही और यह मैं कि मैं और अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर किया हूं तो आज के लिए इतना ही कर फिर मिलूंगी आप से अच्छे से वीडियो के साथ पर तक के लिए अपना घ्रान रखेंगे आप कुश रहेंगे का कुश्या बाद करेंगे का वाँ बाई